हेलो दोस्तों, आज के इस video में सीखने वाले हैं कि yono SBI ऐप का username और password कैसे recover किया जाता है। अगर आप yono SBI का पुराने या नए यूज़र हैं और आप अपना username password भूल चुके हैं तो इस video पर बने रहें, क्योंकि इस video में आपको कुछ सिंपल स्टेप बताऊंगा जिसकी सहायता से आप अपना yono SBI का username और password recover कर सकते हैं। बस आपको video को शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा, video को थोड़ा ध्यान से देखना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपना गूगल क्रोम ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे सर्च बार में टाइप करना है S B I login, L O G I N। आपको यहाँ पे लिखना sbi Login और सर्च करना है। जैसे आप यहाँ पे sbi Login लिख के सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद आपके सामने यहाँ पे sbi का ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने सबसे पहला ही देखने को मिलेगा। बस क्या करेंगे, इस वेबसाइट पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे sbi का ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने इस तरह से यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद गाइस इस वेबसाइट का लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप डायरेक्ट वहां से क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ सकते हो। यहाँ पे आने के बाद गाइस आपके सामने यहाँ पे सबसे ऊपर देखने को मिलेगा कंटिन्यू टू Login। बस क्या करेंगे, कंटिन्यू टू Login पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद गाइज आप करेंगे क्या कि आपको स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा नीचे आएंगे। जैसे आप यहाँ पे नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे नीचे देखने को मिलेगा forgot username login password. तो गाइज आपको करना है क्या कि यहाँ पे फॉरगेट username और Login password में इस जगह आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप फॉरगेट username पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से यहाँ पे इंटरफेस मिलेगा। मैं यहाँ पे थोड़ा जूम कर लेता हूँ, यहाँ पे प्रॉपर देखने को मिलेगा जूम करने के बाद। उसके बाद गाइस आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ फॉरगेट माई Login password. बस क्या करेंगे, फॉरगेट माई Login password में इस जगह आप वहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा कि username कैसे recover किया जाता है। username के बाद तब मैं आपको यहाँ पे password recover करने बताऊंगा। पहले आपको यहाँ पे username आपको यहाँ पे recover करने बताता हूँ। तो username recover करने के लिए आपको यहाँ पे देखने मिलेगा फॉरगेट username। आप क्या करेंगे, इस जगह फॉरगेट username आपको यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे साइड देखने को मिलेगा नेक्स्ट। बस क्या करेंगे, इस नेक्स्ट में आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप नेक्स्ट में क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर से एक नया इंटरफेस इस तरह से देखने को मिलेगा। उसके बाद गाइस आपको करना क्या कि इसको यहाँ पे थोड़ा सा थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ। ऊपर करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको एक बॉक्स देखने को मिलेगा सी I F number. इस बॉक्स में क्या करना है, अपना सी I F number डालना है। ये आपको सी I F number कहाँ पे मिलेगा, आपका जो पासबुक होगा आपका स्टेट बैंक का, उस मतलब पासबुक में आपका सी I F number लिखा हुआ था, आपका मतलब अकाउंट नंबर के ऊपर लिखा हुआ था आपका सी I F number. पहले सी I F number होता, उसके बाद आपका अकाउंट नंबर होता। तो अपना पासबुक में आपका सी I F number होगा, उस सी I F number को इस जगह फिलअप करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा कंट्री, इसमें क्या करेंगे, सेलेक्ट कंट्री में क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल अपना इंडिया चूज करना है। आपको जो भी कंट्री होगा अपना यहाँ पे इंडिया चूज कर लेना है। इंडिया चूज करने के बाद यहाँ पे अपना कंट्री सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे देखने मिलेगा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर। इस बॉक्स में क्या करना है, अपना मोबाइल नंबर फिलअप करना है। वो आपको वही मोबाइल नंबर फिलअप करना है जो भी बैंक से आपका लिंक होगा यानी रजिस्टर्ड होगा, उसी मोबाइल नंबर को यहाँ पे आज इस बॉक्स में फिलअप करेंगे।
उसके बाद यहाँ पे फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे देखने को मिलेगा enter the text show in the image, यानी आपको इस कैप्चा को इस बॉक्स में सही सही फिलअप करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे सारा डिटेल्स यहाँ पे फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना सी I F number और कंट्री और यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और यहाँ पे अपना कैप्चा सही सही फिलअप करने के बाद सारा कुछ यहाँ पे चेक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे साइड देखने को मिलेगा सबमिट। बस क्या करेंगे, इस सबमिट पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपका जो नंबर लिंक होगा आपका SBI बैंक अकाउंट पे, उसमें एक ओटीपी आएगा। देख सकते हैं मेरा यहाँ पे ओटीपी आ चुका है। बस क्या करेंगे, उस ओटीपी को इस बॉक्स में फिलअप करना है, सही सही ओटीपी इस बॉक्स में फिलअप करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना ओटीपी को यहाँ पे देख लेता हूँ, मेरा यहाँ पे ओटीपी आ चुका है। गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो ओटीपी यहाँ पे आ चुका है, इस ओटीपी को मैं वहां पे फिलअप करने वाला हूं। यहाँ पे अपना ओटीपी सही सही फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे साइड देखने पड़ेगा कंफर्म। बस क्या करेंगे, इस कंफर्म में आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ पे कंफर्म में क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से पे इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा login user name है sent to your registered mobile number, यानी आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर लिंक है बैंक अकाउंट पे, उसमें आपका username मतलब सेंड कर दिया गया है। और यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा Login username is इतना इतना, यानी आपका username यहाँ पे भी शो करने लगेगा और आपका जो मोबाइल नंबर है उसमें भी सेंड कर दिया जाता है। तो गाइज यहाँ पे तो आपका username मिल चुका है, आपको yono SBI का username आपको यहाँ पे मिल चुका है। अब हम password रीसेट करने सिखाने वाले हैं। इससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर video से कुछ मदद मिल रही है तो एक लाइक जरूर कर दे और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर ले। आपका सपोर्ट हमें मोटिवेट करती है आप लोगों के लिए इसी तरह का इंफॉर्मेटिव video बनाता रहूं। तो चलिए अब password रीसेट करना स्टार्ट करते हैं। तो गाइज आपको क्या करना, आपको फिर आपको यहाँ पे अपना गूगल क्रोम ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपको वही सर्च करना है SBI Login। आपको SBI Login search करना और आपको यही वेबसाइट पे आपको दोबारा क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फिर से कंटिन्यू टू Login पे आपको यहाँ पे दोबारा क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको फिर से आपको यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे forget user name login password में दोबारा आपको यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद मैं आपको यहाँ पे जूम कर लेता हूँ। जूम करने के बाद ये प्रॉपर देखने मिलेगा। उसके बाद आपको फिर से क्या करना है, फॉरगेट माई Login password में आपको दोबारा क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपको तो आपको username तो आपको मिल चुका है। अब आप बात आती है कि मैं अपना मतलब जो password होता है उसको फॉरगेट कैसे करें। तो यहाँ पे आपका फॉरगेट माई Login password में ऑलरेडी पहले से क्लिक है, इसमें आपको क्या करना है, क्लिक रहने देना है। उसके बाद आपको करना क्या है कि यहाँ पे आपको नीचे देखने को मिलेगा नेक्स्ट। बस क्या करेंगे, इस नेक्स्ट में क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ पे नेक्स्ट में क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगा। मैं आपको यहाँ पे जूम कर लेता हूँ, थोड़ा प्रॉपर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, थोड़ा सा और जूम कर लेता हूँ। जूम करने के बाद गाइस आपको इस तरह से यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको इस बॉक्स में क्या करना, अपना username टाइप करना। जो भी आपका username आपको मिला होगा मैसेज के थ्रू या तो आपका डिस्प्ले में शो कर रहा है, उस username को क्या करेंगे, यहाँ पे सही सही फिलअप करना है। यहाँ पे अपना username फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे साइड देखने को मिलेगा अकाउंट नंबर। इस बॉक्स में क्या करेंगे, अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे टाइप करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कंट्री। यहाँ पे क्या करेंगे, इस जगह क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना इंडिया चूज कर लेंगे। जो भी आप कंट्री से होंगे अपना इंडिया चूज करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा मोबाइल नंबर। इस बॉक्स में क्या करेंगे, छोटा सा बॉक्स में यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर सही से फिलअप करेंगे। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिलअप करने के बाद यहाँ पे आपको देखने मिलेगा डेट ऑफ बर्थ। यहाँ पे क्या करेंगे, इस जगह क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे चूज करना है। जैसा भी आपका डेट ऑफ बर्थ, जो भी डेट ऑफ बर्थ होगा, यहाँ पे क्या करेंगे, अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिलअप करेंगे। इस तरह आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिलअप करना है। यहाँ पे स्लैश भी लगाना है, जो भी आपका होगा जिस तरह होगा यहाँ पे अपना स्लैश लगाएंगे और उसका जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिलअप करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ फिलअप कर लिया हूँ। डेट ऑफ बर्थ फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे देखने को मिलेगा enter the text as shown in the image, यानी आपको इस कैप्चा को इस बॉक्स में फिलअप करना है। तो चलिए मैं यह सारा डिटेल्स को यहाँ पे एक एक करके यहाँ पे फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना username और अकाउंट नंबर और कंट्री और मोबाइल नंबर और यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिलअप करने के बाद और यहाँ पे कैप्चा सही सही फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे साइड देखने मिलेगा सबमिट। बस क्या करेंगे, इस सबमिट पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपका जो मोबाइल नंबर होगा उसमें एक ओटीपी आएगा। जो भी मोबाइल नंबर आपका रजिस्टर्ड होगा यानी लिंक होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे ओटीपी आ चुका है। बस क्या करेंगे, इस बॉक्स में अपना ओटीपी को सही सही फिलअप करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना ओटीपी को सही सही फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना ओटीपी सही सही फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कंफर्म। बस क्या करेंगे, इस कंफर्म पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे जैसे आप कंफर्म में क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। आप देखेंगे फर्स्ट में देखेंगे यूजिंग एटीएम कार्ड डिटेल्स, यानी आप अपना एटीएम कार्ड डिटेल्स डाल के अपना password यहां पर बना सकते हैं। उसके बाद देखेंगे यूजिंग प्रोफाइल password, यानी अगर आपके पास प्रोफाइल password पहले से मौजूद है तो यहां पे अपना प्रोफाइल password से पता कर सकते हैं। यानी तो reset your login password with branch activation, यानी आप अपना ब्रांच जाके भी अपना, अपना password को recover कर सकते हैं। तो यहाँ पे अपना password को पता करने के लिए आप यहाँ पर यूजिंग एटीएम कार्ड डिटेल्स पर क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको नीचे में देखेंगे सबमिट का बटन है। बस क्या करेंगे, इस सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों आपके, आपके पास जो भी एटीएम कार्ड होगा यहाँ पर आपको एटीएम कार्ड नंबर वगैरह सारा कुछ देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आपका एटीएम कार्ड इस तरह से देखने को मिलेगा। उसके बाद, उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर साइड आपको देखने को मिलेगा एक छोटा सा बॉक्स। बस क्या करेंगे, इस बॉक्स पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको नीचे में देखेंगे कंफर्म का एक बटन है। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस कंफर्म बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे कंफर्म बटन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लोडिंग लेगा। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या करना होगा, आपको अपना एटीएम कार्ड जिसके नेम से है, जिसका कार्ड होल्डर है, उसका कार्ड होल्डर नेम आपको यहाँ पर लिखना होगा। तो आपको एटीएम कार्ड में आपका नाम मिल जाएगा, या अगर नाम नहीं है तो अपने पासबुक में जो भी नेम होगा उस नेम को आपको यहाँ पर फिलअप करेंगे। उसके बाद देखेंगे वैलिड टू एक्सपायरी डेट, यानी आपका एटीएम कार्ड के ऊपर लिखा हुआ रहता है एक्सपायरी मंथ और ईयर। यहाँ पर क्या करेंगे, आपको अपना एक्सपायरी मंथ और ईयर टाइप करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे देखेंगे एटीएम पिन, यानी आपको यहाँ पर क्या करेंगे, पिन डालना है, यानी आपका एटीएम का जो भी पिन होगा 4 डिजिट का जो पिन से आप अपना पैसा निकालते हैं एटीएम मशीन में जाके, उस पिन को क्या करेंगे आपको यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे में देखेंगे कैप्चा, इस कैप्चा को आपको यहाँ पर सही सही फिलअप करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना डिटेल्स को सही सही फिलअप कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर अपना डिटेल्स को सही सही फिलअप करने के बाद उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे में देखेंगे प्रोसीड का एक बटन है। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लोडिंग लेगा, आपको यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने मिलेगा। यहाँ पे आपको रेफरेंस नंबर और उसका टाइम वैलिडेशन, यहाँ देखेंगे your debit card validation is successful. Wait करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको क्लिक कहीं पे रिफ्रेश वगैरह कुछ नहीं करना, आपको कुछ सेकंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। जूम करने के बाद यहाँ पे आपको प्रॉपर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जूम करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देख सकते हैं, इधर यहाँ पर आपको देखने मिलेगा इंटर न्यू Login password, यानी आपको अपना yono SBI के लिए आपको एक नया password यहाँ पर आपको बनाना होगा। यहाँ पर क्या करेंगे, आपको इस बॉक्स में क्या करेंगे, आपको एक नया password यहाँ पर फिलअप करेंगे। उसी password को आप देखेंगे कंफर्म न्यू Login password, यानी उसी password को आपको नीचे में सही सही फिलअप करेंगे। दोस्तों यहाँ पर जो password बनाएंगे स्ट्रॉन्ग password बनाएंगे। यहाँ पर इंटरेक्शन दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, यहाँ पे पढ़ सकते हैं। यहाँ पर दिया हुआ कि यहाँ पे देखेंगे आपको पहला लेटर कैपिटल होना चाहिए, बाकी स्मॉल होना चाहिए। उसके बाद कुछ नंबर्स ऐड करेंगे। उसके बाद दोस्तों कुछ स्पेशल कैरेक्टर भी आपको यहाँ पर ऐड करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों स्क्रीन में इस तरह से एक password क्रिएट करेंगे। अगर आपका नाम आकाश है तो पहला लेटर कैपिटल डालेंगे, बाकी स्मॉल डालेंगे। उसके बाद कुछ नंबर्स ऐड कर देंगे। उसके बाद कुछ स्पेशल कैरेक्टर भी यहाँ पर आपको ऐड करना है। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना न्यू Login password और उसी password को आपको दोबारा कंफर्म में यहाँ पर फिलअप करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना दोनों जगह सही सही password को फिलअप करने के बाद दोस्तों आपको नीचे में देखेंगे सबमिट का बटन है। बस क्या करेंगे, सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर your login password has been reset successfully, यानी आपका yono SBI का यहाँ पर, पर जो password है यहाँ पर सक्सेसफुली रीसेट हो चुका है। सक्सेसफुली यहाँ पर आपका password बन चुका है, यानी आप जो भी password यहाँ पर क्रिएट किए हैं, जो भी password आप यहाँ पर बनाए हैं यहाँ पर yono SBI के लिए, यहाँ पर आपका सक्सेसफुली password यहाँ पर बन चुका है। आप इसी password से आप अपना yono SBI में Login कर सकते हैं। और मैंने आपको वहां पर पहले बता दिया हूं, जो username आपको जो मिला उस username से और अपना इस password से अपना yono SBI में Login कर सकते हैं। तो दोस्तों यहां पर मैंने आपको लाइव करके बताया, लाइव प्रोसेस करके यहां पर आपको दिखाया हूं किस तरह से अपना yono SBI का username और password पता करेंगे। तो दोस्तों इस तरह से बड़ी आसानी से yono SBI का username और password पता कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी video पसंद, video को लाइक करिए, शेयर करिए। अगर इस तरह का हेल्पफुल जानकारी और लेना चाहते हैं चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको कुछ पूछना, कुछ क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स कमेंट कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।